कोविट नाइंटीन महामारी एवं सरकार द्वारे लोकडाउन के चलते जन्ता ने बीसनल सेबाओं को हाथों हाथ लिया है बीसनल धर्मशाला के महापरवंदक प्रदीप सिंग ने कहा कि लोकडाउन के दुरान बीसनल सेबाओं को लेने के लिए उपभुगताओं की मांगों में आशादीत बृद्धी हुई है धर्मशाला SSA में लेंड लाइन सही रोड बैंड एवं FTTH कनेक्शन देने में लगबग 30 प्रतिशत से भी अधिक बृद्धी हासिल की है FTTH कनेक्शन देने में धर्मशाला में परदेशपर में सबसे आगे चल रहा है अप्रेल मईब जून तिमाही पर ही निजरे डाली जाये तो दूर संचार जिला धर्मशाला ने लैंड लाइन 366, ब्रोड बैंड 381 एवं FTTH, 792 कनेक्शन उप्भोगताओं को उपलप्त करवाई है COVID-19 के तुरान बाहर से आने पाले विद्यार्थियो एवं अन्य नौकरी पेशा लोगों के कारण भी BSNL के ब्रोड बैंड एवं FTTH की मांग बड़ी है और पर्ड फ्रों हॉम के लिए उप्भोगताओं ने BSNL में गहरा बिश्वास जताया है महाप्रवंदक ने कहा कि नीसंदे सीमित संसातों की चलते दूर संचार विवस्ता को सुचारू एवं सुद्रिड रखना एक चुनोती भरा काम रहा है BSNL ने BTS से संबंदित अपने तकनीकी स्टाफ को स्तरक्ता के साथ तनात किया है जो विबिन शेहरी अत्पग रामेंड क्षित्रों में तुरंचा करते हैं बसंचार विवस्ता को सुचारू कर रहे हैं दूरसंचार जिला धरमशाला डिलहोजी, बनीखेत कांगरा, मेकलोडगंस, रजियाना, निग्रोटा बागवा, योल नूरपूर, रहन जवाली चंबा पालंपूर, मारंडा भवारना, संसारपूर टैरिस, चंबा आदी में FTTH से बाइनते रहा है लागडाउन लगने के बाद पहले सुरूबे हमें ऐसा लगा कि इंटरनेट की जो ब्रॉडबेंड की जो माग है वो कम होगी, लेकिन 10, 15, 20 दिन के बाद एकदम से हमारे पास ब्रॉडबेंड की माग आना सुरू हुई है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले तीन महिने में हम लोगों ने करीब-करीब ब्रॉडबेंड और FTTH में 30% ज्यादा उभगताओं को हम लोगों ने कनेक्शन दिये हैं और ना केबल ब्रॉडबेंड बिलकि मोबाइल में भी 30% इंटरनेट का जो डेटा है उसका यूजज बढ़ा हुआ है अभी करीब-करीब 30% का इंक्रीज हम लोग देख पा रहे हैं 30% के आसपास हमारा डेटा इंक्रीज भी हुआ है और हमारे उभगता भी बढ़े हैं दूसरी एक मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने यहां पर FTTH की सेवा शुरू की है धरम साल ऐससे में और पिछले लागडाउन में हमने करीब-करीब 400 के आसपास हमने नए FTTH connection का मतलब है Fiver to the home इस सेवा में क्या होता है कि हम लोग जो broadband सेवा देने के लिए आपके पास पहले copper line से जाते थे लेकिन लेकिन F2TH में हम लोग optical fiber को ही customer के पास तक ले जाते हैं तो उससे फायदा यह है कि हमारी speed slow नहीं होती मैं बताना चाहूँ आपको कि F2TH में हम अपने भगताओं को 100 MB per second की speed उपलत करा रहे हैं और लोग बड़े खुस भी हैं